Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं तो आपका जो है एग्ज़ाम, कल मैंने आपको बताया था कि जो SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो जितने भी अब संडे के पेपर हैं वो हटा दिए गए हैं और उनकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। तो आपका ये जो 23 वाला पेपर आपका वोकेशनल का होना था, तो अब ये आपका पेपर चला गया है कहाँ, 29 में। लेकिन जो आपका 25 को को करिकुलम वाला पेपर होना है और ये पेपर सभी का पेपर कॉमन पेपर होना है, तो उसकी वीडियो आजकल आपके लिए अपलोड हो रही थी। अभी तक हमने आप तक आप तक जो थ्योरी पहुंचाई थी, लेकिन अब हम एमसीक्यूज़ लेकर आए हैं और ये 300 के आसपास आपके एमसीक्यूज़ हैं। 50-50 के पार्ट में या ज़्यादा पार्ट में आपको ये मिलेंगे और आज ट्वेंटी डे ट्वेंटी हो चुकी है। और इंग्लिश के स्टूडेंट्स की मेरे पास क्वेरी जा रही है, तो स्टूडेंट्स के जो मैं बता दूं कि इंग्लिश के मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूं, लेकिन कोशिश करूंगी कि जितने मैंने 150 के आसपास में क्वेश्चंस अपलोड किए थे आपके, तो मैं कोशिश करूंगी कि आपकी वो पूरी ही वीडियो, कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि उसके आंसर भी नहीं मिल रहे हैं, तो आपको विद आंसर एक दिन बैठकर करते हैं, अभी वर्षों साल छुट्टी हो तो उस दिन आपके लिए पूरी वीडियो बना देते हैं। अभी फ़िलहाल जो हिंदी के स्टूडेंट्स हैं तो वो देख सकते हैं, उनके बहुविकल्प प्रश्न हम लेकर आए हैं। और जितने भी स्टूडेंट्स वीडियो वीडियो को देख रहे हैं तो सभी स्टूडेंट क्या करना है, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आप जैसे ये कॉमन पेपर है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY के FIRST SEMESTER के, तो आप शेयर करेंगे तो शायद कहीं ना कहीं आप अपने जैसे ही उनकी भी केयर करेंगे। तो शेयर कर दीजिए जल्दी से जल्दी। वीडियो शुरू हो चुकी है। पहला प्रश्न आपके सामने है और हिंदी मिरर का भी परिवार का हिस्सा नहीं बने हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर लीजिए, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। तो एक सब्सक्राइब, एक लाइक और एक शेयर तो बनता है, कर दीजिए। पर्सनालिटी शब्द की उत्पत्ति हुई, तो यहाँ पर ये मैंने आपको जब मैंने थ्योरी कराई थी, तो मैंने जब थ्योरी कराई थी तो मैंने आपको बताया था कि आपकी थ्योरी में से ही प्रश्न बनेंगे। और इस वाले प्रश्न को मैंने जब थ्योरी में आपको बताया था तो बहुत अच्छे से बताया था, हालांकि आपको आंसर इसका दिखाई दे रहा है, लेकिन ये मैं बहुत पहले आपको थ्योरी में समझा चुकी थी कि ये वाला प्रश्न आपका ज़रूर बनेगा। और प्रीवियस क्वेश्चन की पेपर की बात रही तो अभी सभी को पता है कि एनईपी अभी जारी हुई है और जितने भी पेपर आ रहे हैं, जितना भी सिलेबस आ रहा है वो सब कुछ नया है। अगर आपको कोई कहता है कि प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं तो कुछ नहीं होगा आपके पास, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन पेपर होने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि एनईपी के अकॉर्डिंग अभी सिलेबस बना है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि कुछ टॉपिक आप जैसे आपका सपोज करिए आपका जो मेजर सब्जेक्ट है अगर मान लो हिंदी ही है तो मैंने पढ़ाई है, हिंदी मैं आज से नहीं पढ़ा रही हूँ, काफ़ी टाइम से पढ़ा रही हूँ तो सारे सब्जेक्ट करा रही हूँ चैनल पर भी तीन चार साल से। तो सिलेबस तो आपका जैसे पॉलिटिकल का सिलेबस है, एक दो यूनिट इधर उधर है, ऐसा का ऐसा ही सिलेबस उठाया गया है। हिस्ट्री है, एक दो यूनिट इधर उधर है, ऐसा का ऐसा ही आपका सिलेबस है। सोशलॉजी है, वैसा का वैसा ही सिलेबस है। तो कुछ चेंजिंग नहीं है, थोड़ा बहुत ही चेंजिंग होने के बाद आपको एज एट वहाँ पर सिलेबस दिया गया। लेकिन हिंदी का सिलेबस में बहुत ज़्यादा चेंजिंग है। हिंदी के सिलेबस में आपकी सिर्फ एक दो यूनिट मिलती है, बाकी सारा चेंज है। और इंग्लिश में भी आपका सारा चेंज है। बाकी सब्जेक्ट का हमें नहीं पता क्योंकि चार पांच सब्जेक्ट की हम तैयारी कराते हैं आपकी, तो वही बात मैं आपको कह रही हूँ। लेकिन ये जो है आपका जो पेपर है को करिकुलम, इससे पहले पेपर ही नहीं था, ये पहली बार पेपर आया है, है ना। तो इस वजह से इसके क्वेश्चंस भी आपको देखने पड़ेंगे। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जैसे एनवायरमेंटल कंपलसरी था पहले, और वो भी सेकेंड ईयर में जाकर था, लेकिन यहाँ पर उसके कुछ क्वेश्चंस लिए गए हैं। और एक आपका वोकेशनल वाला है, तो जो आपका हमने ही गढ़वाली पढ़ाया है, तो गढ़वाली भाषा एक पार्ट आता था, जो आपका बीए थर्ड ईयर है वहाँ पर एक पार्ट आता है गढ़वाली का, लेकिन ज़्यादा नहीं आता है। एक यूनिट वहाँ पर गढ़वाली से संबंधित है, और वहाँ पर जो आपकी गढ़वाली भाषा है वहाँ पर सारी थ्योरी थी गढ़वाली से संबंधित, वहाँ पर्टिकुलर लेखकों के बारे में पूछा गया था। तो ये थोड़ी सी नॉलेज थी आपके लिए। तो चलिए आगे का प्रश्न हम आपको बता देते हैं। पर्सनैलिटी शब्द का शाब्दिक अर्थ है, ये भी मैंने आपको बताया था, और नकाब यहाँ पर मैंने पहले ही आपको समझा दिया था। अब आगे है प्रश्न किसने कहा। देखिए मैंने कहा था सारी डेफिनेशंस आपको देखनी है, डेफिनेशन में से हंड्रेड परसेंट का आपका क्वेश्चंस बनेगा। तो व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनोशार मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन है जो उसके पर्यावरण के साथ उसका अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है। तो सोच लीजिए जल्दी से ये वाली डेफिनेशन किसने दी है, तो आपको बता दें ये वाली डेफिनेशन अल्पोर्ट की है। टिक करते चले सब। स्याही के धब्बों वाला परीक्षण के जनक है मूरे, मैकडू मैकडूगल, रो, रोशा या फिर ऑलपोर्ट। तो यहाँ पर आपको आंसर बता देते हैं, रोशा है। आगे है यह परीक्षण कब हुआ, तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो प्रश्न है। यह परीक्षण कब हुआ, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन। तो आपका ये आंसर जाएगा इसमें उन्नीस सौ इक्कीस। फिर है टी ए टी के जनक कौन है, तो टी ए टी के जनक यहाँ बताने हैं, रोशा, मूरे, कोहलर या फिर स्किनर। तो यहाँ पर आपको बता दें इसको जो है यहाँ पर टी टी टेस्ट भी बोला जाता है, तो उसके हैं मूरे। यह परीक्षण कब बुना बना, तो यहाँ पर यह परीक्षण की शुरुआत कब से हुई, तो इस परीक्षण की 1830, 18, 1930, 1730 या 1630। तो आपका आंसर यहाँ पर जाने वाला है 1930। अब यहाँ पर छः प्रकार के व्यक्तित्व का वर्गीकरण किससे संबंधित है, सिक्स प्रकार के वर्गीकरण किसने बताए थे, जल्दी से सोचिए किसने बताए थे, ये भी थ्योरी में आपको मैंने बताया था। तो यहाँ पर जो आपका आंसर जाएगा पढ़ लीजिए पहले, स्प्रिंगर, यंग, शेल्डन या थार्नडाइक, तो यहाँ पर आपका जा रहा है अ स्प्रिंगर। आगे है, इनमें से कौन परीक्षण विधि से संबंधित नहीं है? प्रक्षेपण, तो निरीक्षण, स्याही के धब्बों वाला परीक्षण, टीएटी या फिर सीएटी। तो जल्दी से सोच लीजिए आंसर क्या जा रहा है आपका। तो संबंधित नहीं है तो वह है निरीक्षण। अब यहाँ पर वुड्सवर्थ ने व्यक्तित्व मापन की किस विधि को जन्म दिया? ये सब थ्योरी में मैंने आपको कराया था, मैंने कहा था थ्योरी को बहुत अच्छा से पढ़ लीजिए। साक्षात्कार, प्रश्न विधि, सी टी ए टी या फिर सी ए टी, तो उन्होंने प्रश्न विधि को जन्म दिया था। नेक्स्ट है, व्यक्तित्व को प्रभावित होता है। व्यक्तित्व किस किस से प्रभावित होता है? जो पर्सनालिटी है वो किस किस से प्रभावित होती है? फैशन से, वातावरण से, दोनों से या माता पिता के केवल व्यवहार से? नहीं, ऐसा नहीं होता है। जो हमारी पर्सनालिटी है वो फैशन से भी प्रभावित होती है, वातावरण से भी, सभी से प्रभावित होती है। नेक्स्ट है आपका वंशानुक्रम मानव जीवन को प्रभावित करता है। कौन से क्षेत्र में प्रभावित करता है? राजनीति में, राष्ट्रवाद में, मानसिक गुणों के जो विकास होता है उसमें, या किसी भी क्षेत्र में नहीं। तो जो वंश यानी कि कहते हैं ना कि जेनेटिक गुण है इसके इंसान के अंदर, तो वह मानसिक गुणों के विकास में हमारे जीवन को प्रभावित करता है, जो वंशानुक्रम मानव का होता है। नेक्स्ट है, माता पिता द्वारा अपनी संतान में कतिपय गुणों को हस्तांतरित करना ही वंशानुक्रम कहते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि जेनेटिक क्या होता है, जो हमारे माता पिता के जीन में होता है वही हमारे में ट्रांसफ़र हो जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, वंशानुक्रम गुण कुछ भी कह सकते हैं आप, हस्तांतरित होते हैं। तो ये डेफिनेशन किसने दी है? तो वेंडिकट ने, जिसवर्ट ने, मैकावीर तथा पेज ने, उपरोक्त में से कोई नहीं। एक चीज़ आपको मैं बता दूं, एमसीक्यूज में हमेशा इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जहाँ पर होता है उपरोक्त दोनों या उपरोक्त सभी, तो उसमें मोस्टली यानी कि 90% आंसर वही वाला सही होता है। एक चीज़ और है, यहाँ पर अगर आता है उपरोक्त में से कोई नहीं तो 90% ये वाला रोंग होता है। तो आपके पास बचे तीन ऑप्शन, ये इसको हम बोलते हैं कि एलिमिनेट करना। अगर आपको पता है कि इन दो में से कोई एक हो सकता हो सकता है तो दो को आप एलिमिनेट कर दीजिए और दो में से फिर आप अपना दिमाग लगाइए ये कौन सा आंसर हो सकता है। तो यहाँ पर जाएगा वेंडिकट। अब आगे चलते हैं, मनुष्य मनुष्य को जन्म देता है, यह बात किस सिद्धांत में कही गई है? मेंडल के सिद्धांत में, सावयवी के सिद्धांत में। मैंने अभी थ्योरी सिर्फ आपको वन यूनिट की ही दी थी। अगर आपको लगता है कि और थ्योरी आपको पढ़नी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं, मैं थ्योरी भी डाल दूंगी, लेकिन टाइम की शॉर्टेज होती है बहुत ज़्यादा। मैं कोशिश करूँगी कि सैटरडे संडे आपका सब कुछ ख़त्म कर दूँ जितने भी आपका सिलेबस है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन और हैं, मूल जीवाणु तत्व निरंतरता का सिद्धांत, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो हम इसको तो एलिमिनेट कर ही देंगे, बाकी बचेंगे हमारे पास तीन ऑप्शन। तो तीन ऑप्शन में से आप देख लीजिए, तो यहाँ पर जा रहा है सी आपका।
नेक्स्ट आपका है हेरिडेट हेरिडिटरी जीनियम नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? फ्रांसीसी Galton, Bacon, Max Weber, Mannheim. तो यहाँ पर आपका आंसर जाएगा फ्रांसिस गॉल्टन। आगे है प्रजातियों का अध्ययन करने वाले विद्वान का नाम था गिलिन, गिलबर्ट, किलिनबर्ग या फिर इल्बर्ट। तो जल्दी से इसका आंसर सोच के लगाइए और इसका आंसर जाएगा किलिनबर्ग। अब आगे है आपका पर्यावरण वह सब कुछ है जो मनुष्य के चारों ओर से घेरे हुए है। तो ये वाली जो परिभाषा है किसके द्वारा दी गई है? तो यहाँ पर जीन्सबर्ग, प्रोफेसर तोमर का, मैकाइवर का या फिर रियूटर का। तो जल्दी से सोच लीजिए आंसर क्या जा रहा है। तो अगर आप लगा रहे हैं ए तो बिल्कुल सही है, जिन्सबर्ग की ये डेफिनेशन है। आगे है भौगोलिक पर्यावरण को दो भागों में विभाजित किया गया है। तो कैस कौन कौन से भाग हैं? कृत्रिम तथा मनुष्यकृत, नियंत्रित तथा अनियंत्रित, सरल तथा जटिल, परिवर्तनशील, अपरिवर्तनशील। तो भौगोलिक जो पर्यावरण होता है वह नियंत्रित तथा अनियंत्रित होता है। कहीं आपने देखा होगा कि कहीं कहीं हम जो भौगोलिक क्षेत्र होते हैं उनको हम नियंत्रण में रख सकते हैं, लेकिन कुछ अनियंत्रित क्षेत्र होते हैं उनको हम बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो ये वाला आपका आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका भौगोलिक पर्यावरण मानव जीवन को प्रभावित करता है केवल प्रत्यक्ष रूप से, केवल अप्रत्यक्ष रूप से, कृत्रिम रूप से, प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप से। तो आपको बता दें कि 19 का आंसर आपका डी जाने वाला है या जा चुका है। नेक्स्ट आपका है भौगोलिक तत्व ही हमारी सभी संस्थाओं को प्रभावित करते हैं। या विचारधारा किसकी है? समाजवाद, साम्यवाद, अराजकतावाद या फिर भौगोलिकवाद। तो आपका आंसर यहाँ पर जाने वाला है भौगोलिकवाद, क्योंकि जो हमारी सभी संस्थाएँ हैं, जो भौगोलिक तत्व होते हैं, सभी संस्थाओं को वो प्रभावित करते हैं, चाहे कोई भी संस्था हो। आगे चलते हैं, इसमें आपका आंसर मनुष्य जी, मनुष्य पृथ्वी की संतान है, उसे पृथ्वी से अलग नहीं किया जा सकता। तो ये वाली परिभाषा दी है ओडम ने। बिल्कुल अच्छे से जितनी भी डेफिनेशन है उनको अच्छे से देख लीजिए। नेक्स्ट, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, औद्योगिक समाजों में पर्यावरण का व्यक्ति के व्यक्तित्व पर किस प्रकार प्रभाव पड़ता है? व्यक्तिवादिता, पृथकता, सहिष्णुता, जीवन के लिए संघर्ष या उपरोक्त सभी। देखिए आ चुका ना इस तरह का ऑप्शन आपके सामने। तो मैंने कहा था 90% ये वाला आंसर ही सही जाता है, और जहाँ पर होता है कोई नहीं, वो 90% रॉन्ग जाता है, तो उसको एलिमिनेट कर दीजिए। और बाकी इन तीनों को भी आप कर सकते हैं, दो कर सकते हैं, फिर सिर्फ यहाँ पर उपरोक्त सभी आप रख सकते हैं आंसर।
एलिमिनेट मतलब यहाँ आप इनको फोकस ना करके सिर्फ इसी वाले ऑप्शन को आप फोकस कर सकते हैं। नेक्स्ट है हर्षकोविट्स के लिए संस्कृति का अर्थ है। अब ये भी हैं तो इनके द्वारा संस्कृति का क्या अर्थ है बताना है। पर्यावरण का मानव निर्मित अंश, मानव समूह का सामाजिक व्यवहार, एक समुदाय की मानव वृत्ति, सामाजिक वृत्ति तथा मानसिक वृत्ति, समुदाय के सामाजिक संबंधों का जाल। तो यहाँ पर पर्यावरण का मानव निर्मित अंश जो होता है वह क्या होती है, हर्षकोविट्स के लिए संस्कृति का अर्थ होता है। नेक्स्ट है पर्यावरण के चार भेद कौन से, भौतिक है, जैविक है, सामाजिक है, संस्थागत है। तो ये वाली किस विद्वान ने बताया है, किसके अनुसार है? लॉन्डिस्क, मैकाइवर, आगबर्न, निम्फोक, निमकोफ, एल एल बर्नार्ड। तो जल्दी से देख लीजिए आंसर क्या जाने वाला है। तो इसका जाने वाला है एल एल बर्नार्ड। परिशब्द का निम्न में से कौन सा अर्थ है, और, चारों ओर या फिर और। तो इनमें से कोई नहीं, तो इसको तो हम एलिमिनेट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए और भी है और यहाँ पर चारों भी है, तो और और डाल दिया तो चारों ओर होता है, और नहीं होता है। और हो गया मतलब आपको कुछ इसके अलावा भी, और और होता है और यानी कि तरफ, यानी कि चारों तरफ से जो घिरा हुआ है उसको हम क्या बोलते हैं, परि, पर्यावरण बोलते हैं। लेकिन परि क्या होता है, चारों ओर से। नेक्स्ट है आपका पर्यावरण का संबंध उन्हीं दिशाओं से है जो क्या करती हैं, हमें प्रभावित करती है। कैसे, आंतरिक रूप से, सामाजिक रूप से, बाह्य रूप से, प्राकृतिक रूप से। तो जो पर्यावरण है वो हमें अंदर से तो नहीं करेगा, तो कहाँ से करेगा, हमें बाह्य रूप से प्रभावित करता है। नेक्स्ट है पहाड़, रेगिस्तान, नदियाँ तत्व कैसे हैं, सामाजिक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण, प्राकृतिक। तो सभी को मालूम है ये सांस्कृतिक नहीं हो सकते, संपूर्ण पर्यावरण नहीं हो सकते, क्योंकि संपूर्ण पर्यावरण में बहुत चीज़ें आती हैं, सिर्फ यही नहीं आता है। तो पहाड़, रेगिस्तान, नदियाँ प्राकृतिक पर्यावरण होते हैं। नेक्स्ट है जनसंख्या, भौगोलिक, कुछ आपको थोड़ा सा सेंस भी लगाना है, आपका पढ़ना व पढ़ना हो तो आना ही चाहिए जो पढ़ा हुआ है आपने, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जहाँ पर आप अपनी जो सेंस होती है, सिक्स सेंस बोल सकते हैं, उसको लगाना है और वहाँ से वो आंसर आपको अटेम्प्ट करना है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपके एक नहीं कई सारे आएंगे जहाँ पर आपको सिर्फ सोचना होगा कि इसका आंसर क्या जा सकता है। और जो एलिमिनेट वाला मैंने आपको फार्मूला बताया वो आप ज़रूर फॉलो कर सकते हैं। जनसंख्या भौगोलिक पर्यावरण का प्रभाव है, प्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष, कृत्रिम रूप से या प्राकृतिक रूप से। तो जनसंख्या क्या है, प्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से हमारे पर्यावरण पर प्रभाव छोड़ती है। नेक्स्ट है समूह विचार विमर्श है, मौखिक संचार, लिखित संचार, सांकेतिक संचार। जब आप किसी समूह में बैठकर वाद विवाद कर रहे हो या फिर तर्क कर रहे हो या फिर बात कर रहे हो तो क्या होता है, वह मौखिक संचार होता है। रिटर्न में वहाँ कुछ नहीं हो रहा है। ठीक है, समूह विचार विमर्श का उद्देश्य क्या होता है? विचारों का आदान प्रदान बिल्कुल सही है, सुझाव प्राप्त करना होता है, निर्णय लेना होता है, उपरोक्त सभी। देखिए ये आ चुका है आपके सामने ऑप्शन, तो बिल्कुल सही है, यही वाला आंसर जाने वाला है। समूह विचार विमर्श के दौरान अध्यक्ष का उत्तरदायित्व होता है, जो वहाँ पर अध्यक्ष बना दिया गया है तो उसकी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्या होती है? संपूर्ण प्रक्रिया को रिकॉर्ड करना, नियमों को बनाए रखना, उच्च अधिकारियों से विचार विमर्श करना, कार्य में बाधा उत्पन्न करना। अब आपको लग रहा है कि ये वाला हो सकता है, इसको निकाल दीजिए बाहर। फिर संपूर्ण प्रक्रिया को वह रिकॉर्ड करने वाला भी नहीं होता है। हाँ, उसका क्या काम होता है? नियम को बनाए रखना। अगर वही नियम तोड़ेगा तो और भी लोग वहाँ पर नियम तोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है, विचार विमर्श को संपूर्ण प्रक्रिया को रिकॉर्ड करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? अब देखिए रिकॉर्ड करने वाला भी आ चुका है तो अध्यक्ष तो है ही नहीं, तो ये एलिमिनेट हो गया। इनमें से कोई नहीं, ये भी एलिमिनेट हो गया। बचे हमारे पास दो, रिकॉर्डर और सदस्य, तो बिल्कुल सही आंसर रिकॉर्डर यहाँ पर जाएगा। नेक्स्ट है, समूह विचार विमर्श का दोष है, अधिक जानकारी, श्रम का विभाजन, सहभागिता, व्यर्थ बोले बातें, तो ये तो बिल्कुल नहीं होता है व्यर्थ बातें, श्रम का विभाजन भी नहीं होता है। फिर यहाँ पर क्या हो सकता है, अधिक जानकारी या फिर क्या नाम, सहभागिता, तो यहाँ पर क्या जाएगा, सॉरी यहाँ पर दोष, मैं सोच रही थी गुण है, मैंने दोष पे ध्यान नहीं दिया, तो व्यर्थ बातें दोष नहीं है। जब यहाँ पर हम खूब सारी बातें करते हैं विचार विमर्श में, तभी कुछ कंक्लूजन निकल कर आता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी सफल सामूहिक विचार विमर्श की आवश्यक शर्त है? तो मैंने आपको बताया था कि उपरोक्त सभी बिल्कुल सही जाता है, विचार भी आदान प्रदान होते हैं, सकारात्मक दृष्टिकोण होता है, उद्देश्य की प्राप्ति होती है, सभी कुछ हमें यहाँ पर मिलता है एक ही जगह। अब है सामूहिक परिचर्चा के तत्व हैं, तो समूह का छोटा होना, समस्या का हल खोजना, समस्या का होना, जब हमारे पास कोई समस्या होगी तभी हम परिचर्चा कर पाएंगे, तो ये तत्व तो सबसे पहला होता है। फिर यहाँ पर इनमें से सभी, ये सभी तत्व इसके काउंटेबल हैं। नेक्स्ट है, सामूहिक परिचर्चा से क्या लाभ हैं, तो आप देख रहे हैं ऑप्शन सामने, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि आंसर इनमें से सभी यहाँ पर जाएगा। तो ये थर्टी सिक्स क्वेश्चन में लेकर आई थी, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलते हैं। और थ्री हंड्रेड के आसपास आपके क्वेश्चंस हैं, ऐसे ही धीरे धीरे आपको देते रहेंगे। एटीन मिनट की ये वीडियो हो चुकी है, ज़्यादा लेंदी हो जाएगी, आप भी देखकर बोर हो जाएंगे, मैं भी बोल बोल कर थक जाऊंगी, तो थोड़ा थोड़ा पार्ट आपको देते हैं। लेकिन मेरा ये आपसे वादा है कि ट्वेंटी थ्री तक पेपर की तैयारी इतनी अच्छे से हो जाएगी आपकी कि आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं होगी। और ये पेपर जो है आपका पास आउट होना ज़रूरी है, फोर्टी मार्क्स इसमें यहाँ पर लाने ज़रूरी हैं। अगर आप हिंदी मिरर से जुड़े रहे तो डेफिनेटली आप फोर्टी अबाउ तो ले ही आएंगे, लेकिन फोर्टी तो एटलीस्ट जो बच्चे पढ़ेंगे अच्छे से आ ही जाएंगे। तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ में कमेंट बॉक्स में क्वेरी सेंड कर दीजिए।